साथियों, जब सेकंड वेव आई, अचानक से oxygen की मांग कई गुना बढ़ गई, तो बहुत बड़ा चैलेंज था। मेडिकल oxygen का देश के दूर सुदूर हिस्सों तक पहुंचाना अपने आप में बड़ी चुनौती थी। oxygen tanker ज्यादा तेज चले, छोटी सी भी भूल हो तो उसमें बहुत बड़े विस्फोट का खतरा होता है। इंडस्ट्रियल oxygen का उत्पादन करने वाले काफी प्लांट देश के पूर्वी हिस्सों में हैं। वहां से दूसरे राज्यों में oxygen पहुंचाने के लिए भी कई दिन का समय लगता है। देश के सामने आई इस चुनौती में देश की मदद की क्रायोजेनिक tanker चलाने वाले ड्राइवर्स ने, oxygen एक्सप्रेस ने, एयरफोर्स के पायलट्स ने, ऐसे अनेकों लोगों ने युद्ध स्तर पर काम करके हजारों लाखों लोगों का जीवन बचाया। आज Mann Ki Baat में हमारे साथ ऐसे ही एक साथी जुड़ रहे हैं, यूपी के जौनपुर के रहने वाले श्रीमान Dinesh Upadhyay ji. Dinesh ji नमस्कार।
सर जी प्रणाम।
सबसे पहले तो मैं चाहूंगा कि आप जरा अपने बारे में हमें जरूर बताइए।
सर हमारा नाम दिनेश बाबुलनाथ उपाध्याय है। मैं गांव हसनपुर, पोस्ट जमुआ, जिला जौनपुर का निवासी हूं सर।
उत्तर प्रदेश से हैं?
हाँ सर।
जी।
और सर हमारा एक लड़का है, दो लड़की और औरत और माँ बाप।
और आप क्या करते हैं?
सर मैं oxygen का tanker चलाता हूं सर, liquid oxygen का।
बच्चों की पढ़ाई ठीक से हो रही है?
हाँ सर, बच्चों की पढ़ाई हो रही है, लड़कियां भी पढ़ रही हैं दोनों और मेरा लड़का भी पढ़ रहा है सर।
ये ऑनलाइन पढ़ाई भी ठीक से चलती है उनकी?
हाँ सर, अच्छे ढंग से कर रहे हैं। अभी बच्चियां हमारी पढ़ रही हैं, ऑनलाइन में ही पढ़ रही हैं सर। सर पंद्रह से सत्रह साल हो गया सर मैं oxygen का tanker चलाता हूँ सर।
अच्छा, आप ये 15-17 साल से सिर्फ oxygen लेके जाते हैं तो सिर्फ ट्रक ड्राइवर नहीं है, आप एक प्रकार से लाखों का जीवन बचाने में लगे हैं।
सर हमारा काम ही ऐसा है सर oxygen tanker का कि हमारी जो कंपनी है आइनॉक्स कंपनी, वो भी हमारा लोग का बहुत ख्याल करती है और हम लोग कहीं भी जाके oxygen खाली करते हैं तो हमें बहुत खुशी मिलती है सर।
लेकिन अभी corona के समय में आपकी जिम्मेदारी बहुत बढ़ गई है।
हाँ सर, बहुत बढ़ गई है।
जब आप अपने ट्रक की ड्राइविंग सीट पर होते हैं तो आपके मन में क्या भाव होता है? पहले की तुलना में क्या अलग अनुभव? काफी दबाव भी रहता होगा, मानसिक तनाव रहता होगा, परिवार की चिंता, corona का माहौल, लोगों की तरफ से दबाव, मांगे, क्या कुछ होता होगा?
सर हमें कोई चिंता नहीं होता, हमें खाली यही होता है कि मैं अपना जो कर्तव्य कर रहा हूँ सर जी, वो हम टाइम पे लेके अगर हमारे oxygen से किसी को अगर जीवन मिलता है तो ये हमारे लिए बहुत गौरव की बात है।
बहुत उत्तम तरीके से आप अपनी भावना व्यक्त कर रहे हो। अच्छा ये बताइए, आज जब इस महामारी के समय लोग आपके काम के महत्व को देख रहे हैं, जो शायद पहले इतना नहीं समझा होगा, अब समझ रहे हैं, तो क्या आपके और आपके काम के प्रति उनके नजरिए में परिवर्तन आया है?
हाँ सर जी, अभी पहले हम oxygen के ड्राइवर कहीं भी जाम में इधर उधर फंसे रहते थे, लेकिन आज के डेट में प्रशासन ने भी हमारा लोग का बहुत हेल्प किया और जहाँ भी हम जाते हैं हम भी हमारे अंदर से एक जिज्ञासा आती है हम कितने जल्दी पहुँच के लोगों की जान बचाएँ सर। चाहे खाना मिले चाहे न मिले, कुछ भी दिक्कत हो, लेकिन हम हॉस्पिटल पहुँचते हैं जब टैंकर लेके और देखते हैं कि हॉस्पिटल वाले हम लोग को वी का इशारा करते हैं, उनके फैमिली लोग जिसके घर वाले एडमिट होते हैं।
अच्छा, विक्ट्री का भी बताते हैं।
हाँ सर, वी बताते हैं, कोई अंगूठा दिखाता है। हमको बहुत तसल्ली आती है हमारे जीवन में कि हमने कोई अच्छा काम जरूर किया है जो मुझे ऐसा सेवा करने का अवसर मिला है सर।
सारी थकान उतर जाती होगी।
हाँ सर, हाँ सर।
तो घर आकर के बच्चों से बातें बताते हो आप सब?
नहीं सर, बच्चे तो हमारे गाँव में रहते हैं, हम तो यहाँ आइनॉक्स AIR प्रोडक्ट में मैं ड्राइवरी करता हूँ, आठ नौ महीने के बाद तब घर जाता हूँ सर।
तो कभी फोन पे बच्चों से बात करते होंगे तो तो उनके मन में रहता होगा पिताजी जरा संभालिए ऐसे समय।
हाँ सर, बराबर होता है। सर जी वो लोग बोलते हैं पापा काम करो लेकिन अपने सेफ्टी से करो, और हम लोग सर सेफ्टी से काम करते हैं। हमारा मानगांव प्लांट भी है और आइनॉक्स बहुत हमारा लोग का हेल्प करता है।
चलिए दिनेश जी, मुझे बहुत अच्छा लगा आपकी बातें सुन करके और देश को भी लगेगा कि इस कोरोना की लड़ाई में कैसे कैसे किस प्रकार से लोग काम कर रहे हैं। आप नौ नौ महीने तक अपने बच्चों को नहीं मिल रहे हैं, परिवार को नहीं मिल रहे हैं, सिर्फ लोगों की जान बच जाए। जब ये देश सुनेगा ना, देश को गर्व होगा कि लड़ाई हम जीतेंगे, क्योंकि Dinesh Upadhyay जैसे लाखों लाखों ऐसे लोग हैं जो जी जान से जुटे हुए हैं।
सर जी हम लोग कोरोना को किसी ना किसी दिन जरूर हराएँगे सर जी।
चलिए दिनेश जी, आपकी ये भावना यही तो देश की ताकत है। बहुत बहुत धन्यवाद दिनेश जी, और आपके बच्चों को मेरे आशीर्वाद कहिएगा।
ठीक है, प्रणाम प्रणाम प्रणाम।
धन्यवाद जी, धन्यवाद। साथियों, जैसा कि दिनेश जी बता रहे थे, वाकई जब एक टैंकर ड्राइवर oxygen लेकर अस्पताल पहुँचते हैं तो ईश्वर के भेजे गए दूत ही लगते हैं। हम समझ सकते हैं कि ये काम कितनी जिम्मेदारी का होता है और इसमें कितना मानसिक दबाव भी होता है।